नमस्कार, मैं हूँ फरी नंसारी और आप देख रहे हैं Mobile News 24 अपने नाम के आगे डॉक्टर लगाने वाले हकीमो और जोलाचाप डॉक्टर्स के लिए शिवराज सरकार एक बड़ी खुशखबरी लेकर आई है जोलाचाप डॉक्टर्स को भी इलाच करने के लिए सर्टिफिकेट देने की तयारी हो गई है अब कोई भी बड़ी ही आसानी से डॉक्टर का डिप्लोमा करके इलाच करने का लाइसेंस पा सकता है दरसल भोपाल की अटल बिहारी वाचपाई हिंदी विश्विध्याले ने एक नया कोर्स चुरू किया है जिसके लिए अखबारों में एडविटिस्मेंट भी छप गए है इस कोर्स का नाम प्रात्मित चुकित्सा विशेशक की डिप्लोमा कोर्स रखा गया है अखबार में चपे यूनिवर्सिटी के विग्यापन में पीम नरेंद्र मोधी और शिवराज सिंग चोहान की तस्वीर के साथ छोलाचाप डॉक्तर्स को पीम नरेंद्र मोधी के आसम निर्भर भारत और रोजगार के सपने से जोड़ा गया है इसमें डिप्लोमा करने की फीस 24,000 रुपए बताई गई है महस 24,000 फीस पर नीम हकीम और जोलाचाप डॉक्तर्स को बकाईदा एक साल का डिप्लोमा कोर्स करवाने का जिक्र किया गया है इस कोर्स के बारे में बात करते हुए अटल बिहारी वाचपई हिंदी विश्विध्याले के वीसी रामदेव भारद्वाज ने बताया कि कोई भी बार्वी पास शक्स ये कोर्स कर सकता है इसके लिए किसी का बाग्राउंड नहीं देखा जाएगा उन्होंने बताया कि इसमें एड्मिशन ओनलाइन होंगे इसके परिक्षा भी ओनलाइन होंगी ये एक साल का कोर्स होगा जोला चाप हो या कोई भी बार्वी पास करने के बाद कोई भी व्यक्ति इस कोर्स को कर सकता है इसमें जोला चाप का प्रश नहीं नहीं है जो पढ़ना चाहता है वो पढ़े, भले ही फिर वो कोई भी हो, वो निजी तोर पर क्या करता है, उसका background क्या है, इससे हमें कोई मतलब नहीं, हमारे लिए जरूरी है कि वो syllabus को अच्छी तरह से पढ़े, उसके हिसाब से exam दे, जो भी exam में पास होगा, उसको certificate दिया जाएगा हाला कि इस course को लेकर विपक्ष की Congress सरकार काफी विरोध कर रही है, Congress का कहना है, यह बहुत गंभीर मामला है, इस तरह कि जोलाचाप डॉक्टर्स को डिगरी देना गलत है, क्योंकि कई बार ऐसे case सामने आते हैं, जिसमें जोलाचाप डॉक्टर्स से इलाज करवाने के दिखाती है, यह देखना काफी दिल्चस्ट होगा, तो अगर आप भी डॉक्टर बिदना चाहते हैं, तो इस खबर में बताए गए तरीके पर अमल जरूर करें, साथ ही ऐसी और खबरे देखने के लिए आप अभी Mobile News 24 को सब्सक्राइब कर ले, सब्सक्राइब बटन के देश और दुनिया की तमाम खबरों से अपडेट